नमस्कार, मैं डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ आपका sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आज की वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ। आप सभी से अपील करूँगी कि आप इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा। साथ ही आप सभी से कहना चाहूंगी कि sabkishiksha को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी ही सब्सक्राइब करिए। जल्द ही केंद्रीय विद्यालय कक्षा पहली के ऑनलाइन फॉर्म जारी कर दिए जाएंगे और अप्रैल के महीने में कक्षा दूसरी और उससे ऊपर की कक्षाओं के ऑफलाइन फॉर्म भी केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा जारी कर दिए जाएंगे। समय कम है, इसीलिए चाहती हूँ सभी जानकारी, सही जानकारी आपके पास पहुंच सके। तो बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल कि कक्षा पहली के ऑनलाइन फॉर्म में आप कितने स्कूलों के नाम भर सकते हैं, यह सवाल हर उस अभिभावक को पता होना चाहिए जो कक्षा पहली के ऑनलाइन फॉर्म अपने बच्चों के लिए भरना चाहते हैं, ताकि जब वे फॉर्म भरें तो कहीं ना कहीं परेशान ना हो, कंफ्यूज ना हो। देखिए, कक्षा पहली का जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो आप कक्षा पहली के ऑनलाइन फॉर्म भरते समय तीन केंद्रीय विद्यालयों के नाम लिख सकते हैं जिनमें आप चाहते हैं अपने बच्चे का दाखिला करवाना। कोई भी तीन जो आपको अच्छे लगते हैं, चाहे वे एक ही शहर में तीनों हो, चाहे वे अलग-अलग शहरों में तीनों हो या अलग-अलग राज्यों में तीनों हो, आपको तीन केंद्रीय विद्यालयों का नाम लिखना होगा। चाहे तो आप तीन लिखिए, चाहे तो आप दो लिखिए, लेकिन कम से कम एक तो आपको लिखना ही होगा। तो अधिकतम तीन केंद्रीय विद्यालयों का नाम आप एक ऑनलाइन फॉर्म में भर पाएंगे और दूसरा कक्षा दूसरी और उससे ऊपर की कक्षाओं में कितने आप ऑफलाइन फॉर्म भर पाएंगे दाखिले के लिए, तो आप सभी को बताना चाहती हूँ इसमें कोई लिमिट नहीं है, कोई सीमा तय नहीं करी गई है केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा कि इतने स्कूलों में बच्चे के लिए आप ऑफलाइन फॉर्म भर सकते हैं। जब आप कक्षा दूसरी या उससे ऊपर की कक्षाओं के फॉर्म भरेंगे तो अपने घर के पास के जितने भी केंद्रीय विद्यालय हैं आप सभी में जा सकते हैं, बात कर सकते हैं। अगर उन कक्षाओं में सीट खाली है जिनमें आप अपने बच्चे का दाखिला करवाना चाहते हैं तो आप उसका फॉर्म भर दीजिए। घर के पास पांच केंद्रीय विद्यालय है तो पांचों में भर दीजिए, तीन है तीनों में भर दीजिए, दो है दो में भर दीजिए, एक में एक में भर दीजिए। और अगर दुर्भाग्यवश केंद्रीय विद्यालय तो पास में है लेकिन सीट खाली नहीं है तो आप ऐसी स्थिति में किसी में भी फॉर्म नहीं भर पाएंगे। कहने का मतलब यह है कि कक्षा पहली के जब ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे तो एक ऑनलाइन फॉर्म में तीन स्कूलों के नाम ज्यादा से ज्यादा आप लिख सकते हैं और कक्षा दूसरी और उससे ऊपर की कक्षाओं के जब ऑफलाइन फॉर्म भरे जाएंगे तो उसमें कोई भी सीमा नहीं है कि इतने स्कूलों के, इतने केंद्रीय विद्यालयों के फॉर्म आप भर सकते हैं। आप कितने भी केंद्रीय विद्यालयों के फॉर्म अपने बच्चे के लिए भर सकते हैं, बशर्ते उस केंद्रीय विद्यालय में, उस कक्षा में आपके बच्चे के लिए सीट खाली हो। उम्मीद करती हूँ इस बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी से आपको लाभ होगा और जब आप फॉर्म भरेंगे तो पूरी क्लैरिटी के साथ फॉर्म भर पाएंगे। अब मुझे डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ को इजाजत दीजिए। नमस्कार।